दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले UPPCS प्रारंभिक परीक्षा सामान्य अध्ययन के लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों के रिवीजन श्रृंखला में प्रस्तुत है भारत के भूगोल से संबंधित इंपॉर्टेंट वन लाइनर प्रश्नों का संकलन। इस वीडियो में हम भारत में खनिज, प्रमुख नाभिकीय शक्ति संयंत्र, प्रमुख औद्योगिक केंद्र और भारत के प्रमुख अनुसंधान केंद्रों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। दोस्तों, ये वीडियो UPPCS प्रारंभिक परीक्षा के साथ साथ अन्य परीक्षाओं जैसे लोअर पीसीएस, आरओ एआरओ यानी समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा आयोजित परीक्षाओं जैसे पेट परीक्षा, जूनियर असिस्टेंट, लेखपाल भर्ती के साथ साथ टेट तथा सुपर टेट के लिए भी बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं UPPCS प्रारंभिक परीक्षा 2022 के लिए भारत के भूगोल से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का भाग तीन। सबसे पहले खनिजों से संबंधित प्रश्नों को कवर करते हैं। दोस्तों, खनिज देखिए, अरबों खरबों वर्ष तक भूपटल में दबे शैलों से खनिज पदार्थों का निर्माण होता है। अरबों खरबों वर्षों तक भूपटल में दबे शैलों से खनिज पदार्थों का निर्माण होता है। खनिज पदार्थ प्राकृतिक रूप से निकलने वाला वह पदार्थ है जिसकी अपनी भौतिक विशेषताएं होती हैं और जिसकी नियति को रासायनिक गुणों द्वारा व्यक्त किया जा सकता है। मोटे तौर पर देखा जाए तो खनिजों को चार भागों में विभाजित किया जाता है। देखिए, इन प्रकारों में ईंधन खनिज, धात्विक खनिज, अधात्विक खनिज और लघु खनिज आते हैं। तो देखिए, ईंधन खनिज या फ्यूल मिनरल्स क्या हैं? इनमें कोयला, लिग्नाइट, कच्चा तेल और प्राकृतिक गैस जिनका ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है, उन्हें फ्यूल मिनरल या ईंधन खनिज कहते हैं। धात्विक खनिज या मेटेलिक मिनरल्स, इसमें दोस्तों बॉक्साइट, लौह अयस्क, ताम्र अयस्क, मैंगनीज आदि हैं जिनसे कि धातुओं की प्राप्ति की जाती है। अधात्विक खनिज यानी नॉन मेटेलिक मिनरल्स में बायराइट, एपेटाइट, एंडोलुसाइट और कायनाइट इत्यादि हैं। इसके अलावा दोस्तों कुछ माइक्रो मिनरल्स या लघु खनिज भी पाए जाते हैं जैसे मिट्टी की ईंट, कंकड़, भवन निर्माण में प्रयुक्त पत्थर, सामान्य मिट्टी, ये लघु खनिज के उदाहरण हैं। देखिए दोस्तों, एल्यूमिनियम और एलुमिना का उत्पादन किस अयस्क से किया जाता है? तो एल्यूमिनियम और एलुमिना के उत्पादन के लिए मुख्य रूप से बॉक्साइट अयस्क प्रयोग में लाया जाता है। दोस्तों देखिए, सर्वाधिक 48% एल्यूमिनियम की खपत विद्युत उपयोग में होती है और बॉक्साइट उत्पादन और संचित भंडार दोनों में ओडिशा का प्रथम स्थान है। तो ओडिशा में बॉक्साइट उत्पादन और भंडारण दोनों बहुत अधिक मात्रा में है और ये देश में प्रथम स्थान पर है।
बायराइट्स खनिज के उत्पादन में दोस्तों आंध्र प्रदेश का पहला स्थान है और आंध्र प्रदेश के कडप्पा जिले में स्थित मंगमपेट भंडार विश्व का सबसे बड़ा बायराइट्स भंडार है। भारत में बायराइट्स उत्पादन में विश्व में दूसरा स्थान है। और देखिए दोस्तों, सर्वाधिक सीमेंट उत्पादन कहाँ किया जाता है? तो राजस्थान में सर्वाधिक सीमेंट उत्पादन किया जाता है। क्रोमाइट का सर्वाधिक उत्पादन तो ओडिशा से होता है और संचित भंडार और उत्पादन दोनों ही दृष्टि से ओडिशा का क्रोमाइट में एकाधिकार है और यहाँ से छियानवे प्रतिशत क्रोमाइट उत्पादन होता है। कोयला, तो दोस्तों कोयले के कुल संचित भंडार और प्रमाणित भंडार की दृष्टि से झारखंड का पहला स्थान है, जबकि उत्पादन की दृष्टि से छत्तीसगढ़ के बाद ओडिशा का स्थान आता है। लिग्नाइट, दोस्तों लिग्नाइट के सर्वाधिक भंडार आप जानते हैं तमिलनाडु में है और तमिलनाडु के मन्नारगुड़ी में लिग्नाइट का सर्वाधिक बड़ा भंडार है। तांबे के अयस्क के बारे में देखते हैं तो कुल ताम्र अयस्क भंडार में पहले स्थान पर राजस्थान है, उसके बाद झारखंड और मध्य प्रदेश का स्थान आता है। दोस्तों ताम्र अयस्क के भारत में तीन महत्वपूर्ण जिले झुंझुनू जो कि खेतड़ी राजस्थान में है, बालाघाट मध्य प्रदेश में और सिंहभूम झारखंड में है और ये ताम्र अयस्क के प्राप्ति के तीन महत्वपूर्ण जिले हैं। भारत में अधिकांश ताम्र उत्पादन पर सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी एच सी एल यानी हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड का नियंत्रण है और तांबे का सर्वाधिक उपयोग दोस्तों देखिए विद्युत उपयोग में केबल और बाइंडिंग वायर उद्योग में किया जाता है। वर्तमान में भारत में जो हीरा यानी डायमंड है इसका उत्पादन केवल मध्य प्रदेश में होता है और मध्य प्रदेश का पन्ना जिला हीरा उत्पादन का प्रमुख केंद्र है। स्वर्ण धातु, तो दोस्तों सर्वाधिक स्वर्ण धातु भंडार कर्नाटक में है और आप जानते हैं भारत में स्वर्ण की खानें कर्नाटक में कोलार और रायचूर में और आंध्र प्रदेश में अनंतपुर और चित्तूर में पाई जाती हैं। दोस्तों लोहे के प्रमुख अयस्क हेमेटाइट और मैग्नेटाइट हैं। हेमेटाइट अयस्क का उन्यासी प्रतिशत पूर्वी क्षेत्र में और मैग्नेटाइट का तिरानवे प्रतिशत दक्षिणी क्षेत्र में पाया जाता है। तो याद रखिएगा हेमेटाइट और मैग्नेटाइट लोहे के प्रमुख अयस्क हैं जिनसे लोहा का निष्कर्षण किया जाता है। दोस्तों लौह अयस्क का सर्वाधिक भंडार कहाँ पर? तो ये कर्नाटक में है, जबकि लौह अयस्क उत्पादन में ओडिशा का प्रथम स्थान है। अभ्रक जिसको माइका कहा जाता है, ये कच्चा अभ्रक का उत्पादन सर्वाधिक आंध्र प्रदेश और राजस्थान में किया जाता है।
आइए देख लेते हैं प्रमुख संयंत्र और उनसे संबंधित राज्यों के बारे में। दोस्तों, बोकारो इस्पात संयंत्र या बोकारो स्टील प्लांट ये झारखंड में है। भिलाई इस्पात संयंत्र छत्तीसगढ़ में स्थित है। इंटीग्रल कोच कारखाना, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री ये तमिलनाडु के पेरम्बूर में है। और दोस्तों, डीजल लोकोमोटिव वर्क्स ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। हिंडाल्को हिंदुस्तान एल्यूमिनियम कंपनी ये रेणुकूट सोनभद्र में स्थित है, जबकि बालको यानी भारत एल्यूमिनियम कंपनी ये कोरबा छत्तीसगढ़ में स्थित है। टाटा स्टील जमशेदपुर झारखंड में है और नालको दोस्तों भुवनेश्वर उड़ीसा में है। चांदी के उत्पादन में देखिए, चांदी और स्वर्ण के सह उत्पाद के रूप में लेड, जिंक और ताम्र अयस्कों से उप उत्पाद के रूप में प्राप्त होता है। चांदी की खानें भारत में प्राप्त नहीं है, जो थोड़ा बहुत चांदी है वो दोस्तों राजस्थान से प्राप्त होता है। कच्चे तेल का उत्पादन सर्वाधिक अपतटीय क्षेत्रों में होता है, जिस पर केंद्र सरकार का नियंत्रण है, और राज्यों में सर्वाधिक उत्पादन राजस्थान में होता है। पेट्रोलियम का सर्वाधिक उत्पादन बॉम्बे हाई से होता है, जो कि अपतटीय क्षेत्र में शामिल है। निजी क्षेत्र की तेल रिफाइनरी में दोस्तों रिलायंस देश में सबसे बड़ी रिफाइनरी है और सार्वजनिक क्षेत्र की सबसे बड़ी तेल शोधनशाला मंगलुरु कर्नाटक में स्थित है। प्राकृतिक गैस या नेचुरल गैस का उत्पादन सर्वाधिक अपतटीय क्षेत्रों में होता है। और भा-, दोस्तों भारत में सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त शैल तंत्र धारवाड़ के शैल तंत्र हैं। यहाँ से सर्वाधिक मात्रा में खनिजों का उत्पादन किया जाता है। विंध्य शैल में दोस्तों चूना पत्थर के बृहद भंडार पाए जाते हैं। और देखिए लौह अयस्क की प्रमुख खानें जो भारत में, वो कुद्रेमुख कर्नाटक, बैलाडीला छत्तीसगढ़, ये लौह अयस्क की प्रमुख खानें हैं। दोस्तों भारत में टिन का उत्पादन करने वाला एकमात्र राज्य छत्तीसगढ़ है। संगमरमर जो है दोस्तों, संगमरमर ये कायांतरित या रूपांतरित चट्टान है। ये चूना पत्थर के परिवर्तन से बनता है। सर्वोत्तम किस्म का संगमरमर मकराना राजस्थान में पाया जाता है। दोस्तों भारत में कोयले का प्रमुख स्रोत क्या है? तो ये गोंडवाना शैल तंत्र है, जहाँ से सर्वाधिक मात्रा में कोयला उत्पादन होता है। देखिए कोयला प्रमुख क्षेत्रों में कोरबा छत्तीसगढ़ में, तालचेर उड़ीसा में, नामचिक नामफुक अरुणाचल प्रदेश में, सिंगरेनी आंध्र प्रदेश में, नेवेली तमिलनाडु में, झरिया झारखंड में, सिंहभूमि गिरिडीह ये झारखंड में, विश्रामपुर छत्तीसगढ़ में, रानीगंज और आसनसोल ये पश्चिम बंगाल में हैं। ये कोयला के प्रमुख क्षेत्र हैं।
इसके अलावा दोस्तों लौह अयस्क के प्रमुख क्षेत्रों को एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सोनाई, क्योंझर और मयूरभंज ये उड़ीसा में, सिंहभूम, हजारीबाग, पलामू और धनबाद झारखंड में, बस्तर, दुर्ग, विश्रामपुर ये छत्तीसगढ़ में। इसके अलावा बेलवारी, चिकमंगूल, चीतला, कुद्रेमुख कर्नाटक में ये सभी लौह अयस्क के प्रमुख क्षेत्र हैं। खेतड़ी सिंघाना दोस्तों ये रीवा भगोनी राजस्थान, इसके अलावा मोसाबानी, धोवानी, पूर्वी सिंहभूमि, बादाम पहाड़, इसके अलावा दोस्तों मलाजखंड, बालाघाट ये ताम्र के प्रमुख अयस्क हैं। तो याद रखिएगा खेतड़ी सिंघाना जो राजस्थान में है, मोसाबानी, धोवानी, पूर्वी सिंहभूमि, बादाम पहाड़ ये झारखंड में है, मलाजखंड और बालाघाट मध्य प्रदेश के प्रमुख ताम्र अयस्क क्षेत्र हैं। दोस्तों देश में हमारे यहाँ सोने के लिए जो कर्नाटक की कोलार और हट्टी खाने हैं, ये स्वर्ण क्षेत्र देश का निन्यानवे प्रतिशत स्वर्ण का उत्पादन करता है। इसके अलावा अन्य कहीं से भी स्वर्ण का उत्पादन नहीं किया जाता है। भारत के झारखंड राज्य में 132 खानों में सर्वाधिक कोयला खाने अवस्थित हैं। तो झारखंड में सर्वाधिक 132 खाने हैं कोयला के लिए। और भारत में सबसे पहले खनिज तेल का कुआँ असम के माकुम क्षेत्र में अठारह सौ सड़सठ में खोदा गया। उसके बाद डिगबोई में अठारह सौ नवासी में तेल के कुएँ की खुदाई की गई थी। दोस्तों पेट्रोलियम के प्रमुख क्षेत्रों में असम में डिगबोई और सुलघाटी, गुजरात में खंभात और अंकलेश्वर और महाराष्ट्र में बॉम्बे हाई है। ये पेट्रोलियम उत्पादन के प्रमुख क्षेत्र हैं। इसके अलावा पश्चिम बंगाल में हल्दिया, जामनगर और कोयली गुजरात, डिगबोई और नुमालीगढ़ असम में, बरौनी बिहार में, कोच्चि केरल में और तातीपाका याद रखिएगा आंध्र प्रदेश के प्रमुख तेल शोधनशाला या आयल रिफाइनरी हैं। मंगला भाग्यम, शक्ति और ऐश्वर्या ये बाड़मेर बेसिन राजस्थान में खोजे गए प्रमुख तेल क्षेत्र हैं। और दोस्तों एक विजन है हाइड्रोजन विजन 2025, इसका संबंध पेट्रोलियम उत्पाद के भंडारण से है। भारत में तेल अन्वेषण का कार्य ओएनजीसी यानी oil and natural gas corporation, ये दोस्तों ओएनजीसी और ऑयल इंडिया लिमिटेड यानी ओआईएल द्वारा किया जाता है। भारत में अधिकांश प्राकृतिक गैस का उत्पादन बॉम्बे हाई अपतटीय क्षेत्र के द्वारा किया जाता है और झारखंड राज्य में कोडरमा अभ्रक उत्पादन का प्रमुख क्षेत्र है, इसलिए कोडरमा को माइका सिटी ऑफ इंडिया कहा जाता है। दोस्तों केरल के समुद्री तट पर मोनाजाइट जो बालू है उसमें से परमाणु खनिज थोरियम का निष्कर्षण किया जाता है। और जादूगोड़ा, जादूगोड़ा वर्तमान में झारखंड के पूर्वी सिंहभूम जिले में है और ये यूरेनियम उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है। भारत में ऊर्जा का सर्वाधिक बड़ा स्रोत कोयला है।
और भारत में ऊर्जा उत्पादन में सर्वाधिक अंश उष्मीय यानी थर्मल पावर एनर्जी का है। इसके बाद जलीय, पवन और परमाणु ऊर्जा का भाग आता है। ओबरा ताप विद्युत केंद्र की स्थापना उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में रूसी इंजीनियरों के सहयोग से 1971 में हुई थी। आइए देख लेते हैं प्रदेश जो है दोस्तों देश में प्रमुख नाभिकीय शक्ति केंद्र और उनसे संबंधित राज्य। तो नरौरा उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर जनपद में स्थित है नरौरा नाभिकीय शक्ति केंद्र। कोटा और रावतभाटा राजस्थान में है। तारापुर परमाणु शक्ति गृह दोस्तों महाराष्ट्र में है। काकरापार गुजरात में, कैगा कर्नाटक में और कालपक्कम और कुडनकुलम ये तमिलनाडु में स्थित प्रमुख नाभिकीय रिएक्टर हैं। दोस्तों थोरम, थोरियम जो परमाणु ईंधन है वो भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है क्योंकि ये केरल के मोनाजाइट बालुका निक्षेप में पाया जाता है। पवन ऊर्जा की दृष्टि से देखा जाए तो प्रथम स्थान पर भारत में तमिलनाडु राज्य है, उसके बाद पवन ऊर्जा में गुजरात का दूसरा स्थान है। तमिलनाडु राज्य के मुप्पंडाल नामक स्थान पर पवन ऊर्जा की एशिया की सबसे बड़ी परियोजना 1500 मेगावाट की परियोजना स्थापित की गई है और इसका नाम है मुपंडाल। खंबात की खाड़ी क्षेत्र दोस्तों ज्वारीय ऊर्जा उत्पादन का प्रमुख क्षेत्र है और एनटीपीसी जिसको आप नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन कहते हैं, ये तापीय विद्युत उत्पादन और एनएचपीसी का जल विद्युत उत्पादन से संबंध है। महाराष्ट्र राज्य का बिजली की प्रतिस्थापित क्षमता और उत्पादन में पहला स्थान है और रामपुर गांव ये दोस्तों उत्तर प्रदेश में स्थित है, अपना सौर ऊर्जा प्लांट लगाने वाला पहला गांव है जो उत्तर प्रदेश में स्थित है। भारत में पहला लौह इस्पात कारखाना 1874 में कुल्टी पश्चिम बंगाल में बराबर लौह कंपनी के रूप में स्थापित किया गया था, जबकि देश में सबसे बड़ा पहला बड़े पैमाने का कारखाना 1907 में झारखंड के साकची में स्वर्णरेखा नदी की घाटी में जमशेद जी टाटा द्वारा स्थापित किया गया था। स्वतंत्रता के पूर्व भारतीय लौह इस्पात कंपनी की स्थापना 1908 में पश्चिमी बंगाल की दामोदर नदी घाटी में हीरापुर नामक स्थान पर किया गया था। और दोस्तों सेल जो स्टील कॉरपोरेशन ऑफ बंगाल है, एस ए आई बी, दोस्तों स्टील कॉरपोरेशन ऑफ बंगाल की स्थापना 1937 में बर्नपुर में की गई थी और उन्नीस सौ तिरपन में भारतीय लौह इस्पात कंपनी में इसको मिला दिया गया था। स्वतंत्रता के बाद भारत की द्वितीय पंचवर्षीय योजना में उद्योगों पर विशेष बल दिया गया, भारी और आधारभूत उद्योगों पर, और इसी के अंतर्गत राउरकेला में ओडिशा, राउरकेला जो ओडिशा में है उन्नीस सौ उनसठ में जर्मनी के सहयोग से, भिलाई छत्तीसगढ़ में है उन्नीस सौ उनसठ में सोवियत संघ रूस की सहायता से यहाँ पर स्टील प्लांटों की स्थापना की गई थी।
दोस्तों, तृतीय पंचवर्षीय योजना काल में बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना 1964 में झारखंड में पूर्व सोवियत संघ की सहायता से की गई और सलेम इस्पात संयंत्र जो कि तमिलनाडु में है, विशाखापत्तनम इस्पात संयंत्र विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में है, विजयनगर इस्पात संयंत्र हासपेट बेल्लारी जिला कर्नाटक में है। ये चौथे पंचवर्षीय योजनाओं में स्थापित किए गए थे। और दोस्तों 1974 में सरकार ने स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी सेल को स्थापित किया और इस्पात उद्योग के विकास की जिम्मेदारी इसे दी गई। भारत में प्रथम एल्यूमिनियम संयंत्र जेके नगर पश्चिम बंगाल में 1937 में स्थापित किया गया था। आइए देखते हैं भारत में प्रमुख एल्यूमिनियम उद्योगों के बारे में। बालको दोस्तों ये कोरबा छत्तीसगढ़ में सोवियत संघ के सहयोग से स्थापित किया गया। नालको ये दामनजोड़ी कोरापुट ओडिशा में फ्रांस के सहयोग से स्थापित किया गया। हिंडाल्को आप जानते हैं रेणुकूट उत्तर प्रदेश में, जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए के सहयोग से स्थापित हुआ। माल्को चेन्नई तमिलनाडु में इटली के सहयोग से और वेदांता झारसुगुड़ा में जर्मनी के सहयोग से स्थापित प्रमुख एल्यूमिनियम उद्योग है। नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड यानी नालको भारत का सबसे बड़ा एकीकृत एल्यूमिनियम परियोजना कॉम्प्लेक्स है। इसकी स्थापना 1981 में की गई थी। दोस्तों, भारत में आधुनिक स्तर की पहली सूती कपड़ा मिल 1818 में कोलकाता के फोर्ट ग्लोस्टर में लगाई गई थी और भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि के बाद कपड़ा उद्योग या वस्त्र उद्योग का दूसरा स्थान है। ये भारत का प्राचीन उद्योग है और कपड़ा उद्योग आप जान लीजिए कि देश में कृषि के बाद रोजगार प्रदान करने वाला दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्र है। महाराष्ट्र में सूती वस्त्र के सबसे अधिक कारखाने हैं और मुंबई देश का बृहत्तम सूती वस्त्रों का केंद्र है। इसलिए दोस्तों मुंबई को भारत का कापनोपोलिस और मैनचेस्टर भी कहा जाता है। महाराष्ट्र में सूती वस्त्र के सबसे अधिक कारखाने हैं। दोस्तों अहमदाबाद गुजरात बृहत्तम सूती वस्त्रोद्योग केंद्र है और इसे पूर्व का बोस्टन कहा जाता है। दक्षिण भारत में कोयम्बटूर जो कि तमिलनाडु में है, इसको दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। उत्तर प्रदेश में कानपुर अग्रणी वस्त्र उत्पादक केंद्र है। कानपुर को उत्तर भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। और दोस्तों गोल्डन फाइबर या जो सोने का रेशा है, इसके नाम से प्रसिद्ध जूट का प्रथम कारखाना जॉर्ज आकलैंड द्वारा अठारह सौ उनसठ में रिशरा कोलकाता में लगाया गया था। और भारत एकमात्र स्थान है जो रेशम की सभी पाँच ज्ञात वाणिज्यिक किस्मों मलबरी रेशम, ट्रॉपिकल्सर, ओकप्सर, इरी और मूँगा का उत्पादन करता है। मूँगा रेशम उत्पादन में भारत को एकाधिकार प्राप्त है।
दोस्तों, भारत चीन के बाद दुनिया का द्वितीय बृहत्तम रेशम उत्पादक देश है। भारत में सबसे पहले सीमेंट बनाने का कारखाना 1904 में मद्रास में लगाया गया था। आइए देख लेते हैं प्रमुख औद्योगिक केंद्रों के बारे में। फिरोजाबाद और शिकोहाबाद सीसा उद्योग यानी कांच उद्योग के लिए प्रसिद्ध हैं। आंवला और फूलपुर उर्वरक उद्योग के लिए, मोतीनगर मोदीनगर रबर उद्योग, बाराबंकी पाली फाइबर के लिए, कानपुर दोस्तों विस्फोटक के लिए, काकीनारा जूट उत्पादन के लिए, भदोही कालीन उत्पादन, सिंदरी झारखंड में है, ये उर्वरक उत्पादन के लिए है। रांची दोस्तों, रांची भारी इंजीनियरिंग उद्योग, पिंजौर मशीन औजार, चुर्क और डाला जो कि सोनभद्र में है सीमेंट उत्पादन के लिए, और दोस्तों चुनार मिर्जापुर में है सीमेंट उद्योग के लिए, वाराणसी डीजल लोकोमोटिव और रायबरेली इंडियन टेलीफोन इंडस्ट्रीज के लिए प्रसिद्ध है। विशाखापत्तनम में पोत निर्माण के प्रमुख केंद्र स्थित हैं और मूरी में एल्यूमिनियम उत्पादन किया जाता है। गुड़गांव मोटर गाड़ियों के उत्पादन के लिए और पनकी उर्वरक उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। नेपानगर दोस्तों यहाँ पर अखबारी कागज़ का उत्पादन किया जाता है और रामगुंडम उर्वरक उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। चितरंजन लोकोमोटिव के लिए और नरौरा जो कि बुलंदशहर उत्तर प्रदेश में है, ये अणुशक्ति उत्पादन के लिए जो है यहाँ पर स्थापित केंद्र है। हल्दिया में पेट्रो रसायन और ब्रजराज नगर जो कि ओडिशा में है, ये कागज उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। ऋषिकेश में औषधि निर्माण और मैसूर में रेशम वस्त्रों का उत्पादन किया जाता है। जवाहर नगर बड़ोदरा गुजरात में है, ये पेट्रो रसायन के लिए, और लुधियाना दोस्तों होजरी गारमेंट्स के लिए प्रसिद्ध है। टीटागढ़ और रानीगंज ये कागज उद्योग के लिए, जेके नगर एल्यूमिनियम उद्योग के लिए और भाटपाड़ा दोस्तों जूट उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। जयपुर लखेरी राजस्थान में है सीमेंट उद्योग, जामनगर गुजरात में पेट्रो रसायन उद्योग और सतना और कटनी मध्य प्रदेश में सीमेंट उद्योग यहाँ पर विकसित है। भारत के प्रमुख अनुसंधान केंद्रों के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान ये लखनऊ उत्तर प्रदेश में है। राष्ट्रीय मानचित्र एवं विषयक मानचित्र संगठन कोलकाता पश्चिम बंगाल में है। इसके अलावा याद रखिएगा राष्ट्रीय समुद्र प्रौद्योगिकी संस्थान चेन्नई तमिलनाडु में है। शीतोष्ण वन अनुसंधान केंद्र हिमाचल प्रदेश में है। केंद्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी हैदराबाद आंध्र प्रदेश में स्थित है और केंद्रीय शुष्क भूमि खेती अनुसंधान संस्थान हैदराबाद आंध्र प्रदेश में है।
उद्यान एवं वानिकी विश्वविद्यालय दोस्तों सोलन हिमाचल प्रदेश में और central food technological research institute Mysore Karnataka में है। देखिए, केंद्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र झांसी उत्तर प्रदेश में है और भारतीय चावल शोध संस्थान यानी Indian institute for rice research दोस्तों ये कटक उड़ीसा में है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान ये करनाल हरियाणा में है और भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर उत्तर प्रदेश में है। केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान, इसका पूर्व नाम केंद्रीय आम अनुसंधान संस्थान था, ये लखनऊ में स्थित है। और दोस्तों इंडियन ब्यूरो ऑफ माइंस ये नागपुर महाराष्ट्र में है। इसके अलावा केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान तो ये धनबाद झारखंड में स्थित है। हीरा से संबंधित Indian diamond institute Surat Gujarat में है और भारतीय बागवानी विश्वविद्यालय सोलन हिमाचल प्रदेश में स्थित है। राष्ट्रीय शर्करा या चीनी संस्थान कानपुर उत्तर प्रदेश में है और राष्ट्रीय अखंडता संस्थान पुणे महाराष्ट्र में है। मिश्र धातु निगम लिमिटेड ये हैदराबाद आंध्र प्रदेश में है दोस्तों और भारत इंजीनियरिंग लिमिटेड रांची झारखंड में है। भारतीय पेट्रोलियम संस्थान देहरादून में स्थित है और डीजल लोकोमोटिव वर्क्स ये वाराणसी उत्तर प्रदेश में है। केंद्रीय जूट प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान कोलकाता पश्चिम बंगाल में और राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला जमशेदपुर में स्थित है। औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान केंद्र लखनऊ उत्तर प्रदेश में है और देखिए केंद्रीय नमक और समुद्री रसायन अनुसंधान संस्थान भावनगर गुजरात में है। एक प्रश्न बार बार पूछा जाता है, केंद्रीय पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान जिसको नीरी कहा जाता है ये नागपुर में स्थित है। तो पर्यावरण इंजीनियरिंग अनुसंधान संस्थान नागपुर में है। केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान जादूगोड़ा झारखंड में और जादूगोड़ा की खानों से दोस्तों यूरेनियम प्राप्त किया जाता है भारत में। केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान चेन्नई में और केंद्रीय लीची अनुसंधान संस्थान मुजफ्फरपुर बिहार में है। भारत में कागज़ का पहला कारखाना 1716 में मद्रास के समीप ट्रंकवार नामक स्थान पर डॉक्टर विलियम कोर द्वारा स्थापित किया गया। भारत में सुपर फास्फेट उर्वरक का पहला कारखाना तमिलनाडु के रानीपेट में 1906 में स्थापित किया गया था और भारतीय उर्वरक निगम की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में की गई थी। इसी के तहत एशिया का सबसे बड़ा संयंत्र सिंदरी जो कि झारखंड में स्थापित किया गया था। दोस्तों, भारत में पोटास का उत्पादन नहीं होता है, ये पूरी तरह आयात पर निर्भर है। भारत में जलयान निर्माण का कारखाना विशाखापत्तनम ने में 1941 में स्थापित किया गया था और भारत सरकार द्वारा इसका अधिग्रहण करके उन्नीस सौ बावन में हिंदुस्तान शिपयार्ड विशाखापत्तनम नाम कर दिया गया।
सार्वजनिक क्षेत्र की अन्य प्रमुख इकाइयां जो जलयानों का निर्माण करती हैं उनमें मझगांव डाक लिमिटेड महाराष्ट्र में, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड गोवा में, गार्डन रीच वर्कशॉप कोलकाता में, ये पश्चिमी बंगाल में स्थित हैं। भारत में वायुयान निर्माण का पहला कारखाना बंगलुरु में 1940 में हिंदुस्तान एयरक्राफ्ट कंपनी के नाम से स्थापित किया गया, जिसको अब एच ए एल यानी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, मोटर गाड़ी उद्योग से संबंधित प्रमुख इकाइयों में मारुति उद्योग लिमिटेड गुरुग्राम हरियाणा में, सनराइज इंडस्ट्रीज बंगलुरु में, महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड ये पुणे में, Tata engineering and locomotive company Tata Motors Jamshedpur में, हिंदुस्तान मोटर कोलकाता में, अशोक लीलैंड चेन्नई में और प्रीमियर ऑटोमोबाइल्स लिमिटेड ये मुंबई में है। भारत में चमड़ा उद्योग या चर्म उद्योग के प्रमुख केंद्र कानपुर, आगरा और कोलकाता, मुंबई, पटना और बंगलुरु हैं। भारत में कानपुर चर्म उद्योग का सबसे बड़ा केंद्र है। दोस्तों, भारत में ऊनी वस्त्र की पहली मिल कानपुर में 1870 में स्थापित की गई थी और वर्तमान में ऊनी वस्त्र उद्योग मुख्य रूप से पंजाब, लुधियाना, जालंधर, धारीवाल और उत्तर प्रदेश, राजस्थान के जयपुर, भीलवाड़ा और बीकानेर में, इसके अलावा कर्नाटक के बंगलुरु और मैसूर में और जम्मू कश्मीर के श्रीनगर, महाराष्ट्र और गुजरात राज्यों में स्थित है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। वन लाइनर ज्योग्राफी के अंतर्गत आपने भारत के भूगोल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा। आप इन प्रश्नों को रिवाइज करते रहिएगा ताकि आगामी परीक्षाओं में जब ये प्रश्न पूछे जाएं तो आप उनको सही-सही अटेम्प्ट कर सकें। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।